नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा dishaa academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि एक टेस्ट सीरीज़ हमारे द्वारा लॉन्च की जा रही है जिसका नाम है सुदर्शन सीरीज़। तो सुदर्शन सीरीज़ के बारे में मैं आप लोगों को पहले ही डिटेल दे चुका था कि क्या सीरीज़ रहेगी, तो मैं थोड़ा सा इस सीरीज़ के बारे में आप लोगों को अभी जानकारी दे देता हूँ। ऑलरेडी ये सीरीज़ चालू हो चुकी है। इस सीरीज़ के अंतर्गत अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो अभी हमारा इकाई एक हो चुकी है, एफ एल टी हो चुकी है और इकाई दो, ये तीन टेस्ट हमारे हो चुके हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को सबको बताया था कि ये जो टेस्ट सीरीज़ है ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ की है, लेकिन अभी इस पर 50% डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को ये टेस्ट सीरीज़ 250 रुपीज़ तक की मिल जाएगी। लेकिन मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, ये ऑफ़र जो है ये ऑफ़र मात्र और मात्र मंडे तक रहेगा। मंडे के बाद इसमें हम एनरोलमेंट बंद कर देंगे। इसके बाद सुदर्शन सीरीज़ जो है ये हमारी लॉक हो जाएगी, उसके बाद कोई भी इसका लाभ नहीं ले पाएगा। लेकिन जैसा कि मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया है कि हर एक टॉपिक का जितने भी यहाँ पर टेस्ट हो रहे हैं उसके 20 क्वेश्चंस मैं आप लोगों के सामने लेके आऊँगा डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। तो उसी का एक पहला, उसी का फर्स्ट वीडियो आज है। तो ये हमारी सुदर्शन सीरीज़ है, ये देख लीजिए आप। इसमें टोटल आप लोगों को 50 टेस्ट मैं दे रहा हूँ, जिसमें 20 टॉपिक वाइज हैं, 20 एफ एल टीज़ हैं और twenty specific, ten specific test हैं। ये देखिए यहाँ पर आप लोगों को दिख रहे होंगे, ये specific test हैं। specific test का मतलब ये होता है दोस्तों कि देखिए हर टॉपिक, मतलब कोई भी सब्जेक्ट होगा उसमें कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जहाँ पर आयोग का ध्यान थोड़ा सा ज़्यादा होता है और वो क्वेश्चन वहाँ से ज़्यादा फ्रेमिंग करता है, तो उन स्पेसिफिक टॉपिक्स को हम यहाँ पर आप लोगों को कवर कराने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं इकाई एक की तरफ। हमारी इकाई एक की तरफ हम चलते हैं। ये सुदर्शन सीरीज़ जो हमारी चल रही है उसका ये ग्रुप अलग से मैंने बनाया हुआ है, तो वहीं की फाइल्स में सारी टेस्ट सीरीज़ आपको फाइल्स में मिल जाएंगी। वहीं की फाइल से हम आप लोगों का टेस्ट जो है वो उसके बारे में मैं आप लोगों को जानकारी दे देता हूँ। तो देखिए ये इकाई एक का टेस्ट है हमारा, ये आप लोगों के सामने है और यहीं से हमारा क्वेश्चन नंबर 22 से हम चालू करने वाले हैं, जिसका डिटेल एक्सप्लेनेशन आप लोगों को मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि निम्नलिखित में से किसे कथक का विश्वकोश कहा जाता है? कथक का विश्वकोश कहा जाता है, किसको कहा जाता है? और इंग्लिश में अगर मैं बात करूं तो ये टेस्ट सीरीज इंग्लिश में भी है, ठीक है, तो इंग्लिश का भी डला हुआ है, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। इंग्लिश में आप लोगों को 30 टेस्ट मैं दे रहा हूँ, जिसमें से आपके 20 टॉपिक वाइज हैं और 10 एफ एल टीज़ हैं, ठीक है। और स्पेसिफिक मतलब जो ग्रुप मैंने बनाया हुआ है उस ग्रुप में इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों के लोग हैं, तो उसमें आपको सारे मतलब 50 टेस्ट हिंदी वाले और 30 ये भी मिल जाएंगे, तो आपको कुल मिला के 80 टेस्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। लैंग्वेज बैरियर थोड़ा सा रहेगा तो उसको आप लोग बेयर कर सकते हैं, मैं जानता हूँ। तो देखिए अब अगर मैं बात करूँ यहाँ से, तो आप लोगों से मैंने क्वेश्चन पूछा था कि कथक का विश्वकोश किसको कहा जाता है, तो यहाँ पर अगर आप लोगों के पास ऑप्शन आप देखें तो अंग काव्य, मुर्ज, मुर्जर वर्ण का पुरस्कार, कत्थक सागर या फिर कत्थक उपनिषद। अब इनकी बात करें तो इसमें जो सही आंसर आप लोगों का होगा दोस्तों, वो सही आंसर आप लोगों का होगा मुर्जर वर्ण पुरस्कार, ठीक है। तो जो ये मुर्जर वर्ण पुरस्कार को कत्थक नृत्य का विश्वकोश कहा जाता है, जो राजा चक्रधर की दूसरी रचना थी, ठीक है। एक राजा थे राजा चक्रधर, राजा चक्रधर की दूसरी रचना थी मुर्जर वर्णकार काव्य, और इसी को कत्थक का विश्वकोश कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर हमारा होता है खत्म। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 23। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 23। तो क्वेश्चन नंबर 23 के अकॉर्डिंग हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 23 में पूछा है निम्न में से किसे राष्ट्रकूटों से, निम्न में से किसने राष्ट्रकूटों से कलिंजर दुर्ग जीता था। आप लोगों के ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं, ठीक है। आप लोगों के ऑप्शंस हैं यशोवर्मन, विजय सिंह, हर्षदेव या धंगदेव। तो मैं इसके लिए 20 सेकेंड्स आप लोगों को दे देता हूं, तो जल्दी जल्दी से इसका आंसर लगाइए, फिर उसके बाद मैं डिटेलिंग में आप लोगों को बताता हूं। देखिए मैं यहाँ पर 20 क्वेश्चंस आप लोगों को सॉल्व कराने वाला हूँ। 20 क्वेश्चन के बाद आपका जो भी स्कोर बनता है कमेंट बॉक्स में आपको उस स्कोर को कमेंट करना है। इस वीडियो का जो टॉपिक जो मैं आप लोगों को करवा रहा हूँ, इसका जो टारगेट जो है आज के लाइक का, हमेशा की तरह वो 20 लाइक्स है, जो कि <laughs> अभी तक आप लोगों ने पूरा नहीं किया। एक आध बार तो खुशी दे दो यार, 20 लाइक्स पूरे कर दो। तो यहीं पे इसी के साथ समय समाप्त होता है आप लोगों का। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ जो आपके ऑप्शंस थे, यशोवर्मन, जयसिंह, हर्षदेव या धंगदेव, तो इसमें से जो सही आंसर होगा आपका वो होगा यशोवर्मन। अब मैं इसका एक्सप्लेनेशन आप लोगों को दे देता हूँ। हर्षदेव, हर्षदेव जो थे जिनका शासनकाल जो 905 से 925 रहा, हर्षदेव के बाद उनका पुत्र यशोवर्मन गद्दी पर बैठा, ठीक है, जिसने कन्नौज के प्रतिहारों को समाप्त कर राष्ट्रकूटों से कलिंजर का किला जीता था, ठीक है। किसको हराया था? कन्नौज के प्रतिहारों को हराकर राष्ट्रकूटों से कलिंजर को जीता था। अब यशोवर्मन, यशोवर्मन जो है इनका एक नाम है लक्ष्मण वर्मन भी इनको बोलते हैं। अगर आप लोगों को ऑप्शन में लक्ष्मण वर्मन मिल जाए तो आप लोग समझ जाइएगा कि वो बात वहाँ पर यशोवर्मन की हो रही है। तो यशोवर्मन ने खजुराहो के प्रसिद्ध विष्णु मंदिर का भी निर्माण किया था। तो खजुराहो का जो प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है उसका निर्माण भी किसने किया था? तो वो यशोवर्मन ने किया था। चलिए बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है राजा भैया पूंछ वाले का नाम, नाम से किसे जाना जाता है? राजा भैया पूंछ वाले के नाम से किसको जाना जाता है? 20 सेकंड्स का टाइम आप लोगों को दे रहा हूं, आपका टाइम स्टार्ट होता है दोस्तों अब। तो जल्दी बताइए कौन है ये व्यक्ति, राजा भैया पूंछ वाले, इनका असली नाम क्या है? 10 सेकंड पूरे हो चुके हैं आप लोगों के, अंतिम 10 सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास। राजा भैया पूंछ वाले। तो दोस्तों दिए गए ऑप्शंस जो थे, सुबोध कृष्णराव आचरेकर, बालकृष्ण आनंद राव आप्टेकर, कृष्णा देव राव या बालकृष्ण सरस्वत। तो जो सही उत्तर होगा वो होगा बालकृष्ण आनंद राव आप्टेकर, ठीक है। अब मैं इसके बारे में आपको डिटेल दे देता हूँ। राजा भैया पूंछ वाले का मूल नाम था बालकृष्ण आनंद राव आप्टेकर, जो कि ऑप्शन बी है आपका, ठीक है। बुंदेलखंड में पुंछा नामक गांव है, ठीक है। क्या नाम है? पुंछा, पुंछा, बुंदेलखंड में पुंछा नामक गांव है, गांव, अ, पुंछा नामक, बुंदेलखंड में पुंछा नामक गांव की जागीर होने के कारण, ये जो पुंछा नामक गांव है इसकी जागीर होने के कारण इस घराने को पूंछ वाला के नाम से जाना जाता है। इसीलिए जो राजा भैया थे उनको, उनके पीछे क्या लगा हुआ है, पूंछ वाले, ठीक है, राजा भैया पूंछ वाले, इसलिए उनके नाम के पीछे लगा हुआ है। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फिफ्थ आपके सामने, उस्ताद आमिर खान का जन्म कहाँ हुआ था? बहुत ही आसान सा सवाल है, ट्वेंटी सेकेंड्स आप लोगों को इसके लिए मिलेंगे। आपका टाइम स्टार्ट होता है दोस्तों अब। जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइए सभी, और आप सभी से मेरा निवेदन है कि भाई अपने जो आंसर्स आपके जितने भी सही हो रहे हैं ट्वेंटी में से, उनको कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अंतिम पाँच सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास। उस्ताद आमिर खान का जन्म कहाँ हुआ था ये आप लोगों को बताना है। आप लोगों के सामने ऑप्शन है इंदौर, भोपाल, उज्जैन और ग्वालियर। और इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा इंदौर, ठीक है, इंदौर में जन्म हुआ था। उस्ताद आमिर खान एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायक थे, ठीक है। कौन थे ये? शास्त्रीय संगीत से रिलेटेड हैं, शास्त्रीय गायक थे। इन्हें उन्हों, अ, उन्हें हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में सबसे प्रभावशाली शख्सियतों में से एक माना जाता है और इंदौर घराने से, इंदौर घराने के ये संस्थापक भी हैं। अगर आपसे एक क्वेश्चन आ जाए कि इंदौर घराने का संस्थापक कौन है, तो उसके लिए आप क्या आंसर लगाएंगे? उस्ताद आमिर खान। उस्ताद आमिर खान जो थे वो इंदौर घराने के संस्थापक थे, ठीक है। इनका जन्म हुआ था, कहाँ पर हुआ था? इनका जन्म इंदौ-, इंदौर में ही हुआ था और इंदौर में उन्नीस सौ तेरह में, उन्नीस सौ तेरह में, सॉरी इकतीस लिख दिया मैंने यहाँ पे, इसको छोड़ दीजिए, उन्नीस सौ तेरह में इनका जन्म हुआ, ठीक है। कहाँ हुआ था? इंदौर में। ये इंदौर घराने के संस्थापक हैं और उस्ताद आमिर खान एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायक थे, ठीक है। अब बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की, जो क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी सिक्स्थ। तो ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन आप लोगों के सामने है दोस्तों। निम्न में से देवगढ़ के किस राजा के, के राज्यकाल के समय मुगलों ने नागपुर पर धावा बोला था? ठीक है, निम्न में से देवगढ़ के किस राजा के राज्यकाल में मुगलों ने नागपुर पर धावा बोला था? नागपुर पहले यहीं का पार्ट था। चलिए, तो आप लोगों का टाइम स्टार्ट होता है दोस्तों अब। इंग्लिश में बता देता हूँ, during reign of, reign of which Deogarh king Mughal attacked on Nagpur. तो जल्दी जल्दी से आंसर करिए। ट्वेंटी सेकेंड्स हैं आप लोगों के पास, जिसमें से दस सेकेंड आप लोगों के पूरे हो चुके हैं। जटवा, जटवा द्वितीय, कोकशाह, दलशाह आप लोगों के आंसर्स हैं, ऑप्शंस हैं मेरा मतलब है। इस प्रश्न का दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो सही उत्तर होगा आपका कोकशाह, ठीक है। अब अगर अपन कोकशाह की बात करें दोस्तों तो सोलह सौ चौंतीस में कोकशाह देवगढ़ का शासक बना। कब बना? सोलह सौ चौंतीस में कोकशाह जो है वो कहाँ का शासक बना? वो देवगढ़ का शासक बनता है, ठीक है। सोलह सौ चौंतीस में कोकशाह देवगढ़ का शासक बना और इसके नियंत्रण में नागपुर का किला भी था। मुगल सेनापति खान दौरान, ठीक है, खान दौरान, खान दौरान। मुगल सेनापति खान दौरान ने सोलह सौ सैंतीस, मतलब इनके शासनकाल में, जब इनके शासनकाल में तीन साल बाद सोलह सौ सैंतीस में नागपुर के किले पर घेरा डालकर कोकशाह को पराजित किया और उससे बड़ी रकम वसूली। मतलब आप लोगों को मालूम ही है कि पैसे ले लिए जाते थे, तो कोकशाह से मतलब इन पे ढाबा बोल देते हैं और बड़ी रकम इनसे वसूल ली जाती है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो क्या होगा? वो होगा कोकशाह। मतलब निम्न में से देवगढ़ के किस राजा के राज्यकाल के समय मुगलों ने नागपुर पर ढाबा बोला था? ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो शासक कौन था वहां पर? कोकशाह था। और ढाबा किसने बोला था? खान दौरान ने, मुगल सेनापति खान दौरान ने। ठीक है, बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन था आप लोगों के सामने। पंडित कार्तिक राम किसके संरक्षण में थे? आप लोगों को ये बताना है पंडित कार्तिक राम किसके संरक्षण में थे। तो जल्दी जल्दी से भाई, टाइम स्टार्ट हो चुका है आप लोगों का, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए। सातवां क्वेश्चन है ये, जल्दी जल्दी आंसर करते जाइए भाई, और अपने कमेंट्स ज़रूर बताइएगा आपको ये टेस्ट सीरीज़ कैसी लग रही है, इसके बारे में भी कमेंट कीजिएगा, और आपका स्कोर कितना बन रहा है उसके बारे में भी कमेंट कीजिएगा। दस सेकंड पूरे हो चुके हैं, पाँच सेकंड बचे हैं आखिरी। पंडित कार्तिक राम किसके संरक्षण में थे? इस प्रश्न का सही आंसर होगा दोस्तों राजा चक्रधर। ठीक है, राजा चक्रधर इसका आंसर होगा। एक मिनट रुक जाइए, हाँ, इसका आंसर क्या होगा? राजा चक्रधर। अब मैं इसमें डिटेल आप लोगों को दे देता हूँ। पंडित कार्तिक राम जो थे वो एक प्रसिद्ध कथक नर्तक थे। जो कार, पंडित कार्तिक राम हैं ये एक प्रसिद्ध क्या थे? कथक के नर्तक थे। ठीक है, वह राजा चक्रधर के संरक्षण में थे। किसके संरक्षण में थे? राजा चक्रधर के संरक्षण में थे। उनके संरक्षण में उन्होंने रायगढ़ का, रायगढ़ कथक घराने की स्थापना करी थी, रायगढ़ कथक घराने की। ठीक है, तो ये क्वेश्चन अगर आ जाता है रायगढ़ कथक घराने की मतलब घराने की स्थापना किसने करी, तो कार्तिक, पंडित कार्तिक राम इसका आंसर होगा। और पंडित जो कार्तिक राम थे वो चक्रधर, राजा चक्रधर के संरक्षण में थे। बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की। तो दोस्तों अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है कि किस चंदेल शासक ने अपनी राजधानी को कलिंजर से खजुराहो स्थानांतरित किया था। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं ताकि ऑप्शंस आप लोगों को ठीक से दिख सकें। तो ये आप लोगों का क्वेश्चन है, ये आप लोगों के सामने इसके आंसर है। तो जल्दी जल्दी आंसर लगाइए दोस्तों, क्या आंसर होना चाहिए, जल्दी जल्दी से आंसर लगा दीजिए। ट्वेंटी सेकेंड्स दिए मैंने इसके लिए आपको और पाँच सेकंड आपके पूरे हो चुके हैं। किस चंदेल शासक ने अपनी राजधानी को कलिंजर से खजुराहो स्थानांतरित किया था? Which Chandel ruler shifted his capital Kalinjar to Khajuraho? तो चलिए, बहुत ही आसान सा इस प्रश्न, ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, क्योंकि भाई जिसके पास दौलत ज़्यादा होगी, सॉरी ये दूसरा क्वेश्चन है, I am sorry. इस प्रश्न का आंसर जो होगा वो होगा धंगदेव। तो धंगदेव जो थे, धंगदेव ने, धंगदेव कौन थे? चंदेल शासक थे। इन्होंने अपनी राजधानी कलिंजर से खजुराहो स्थानांतरित करी थी। अगर मैं बात करूं <clears throat> धंगदेव के विषय में, तो प्रतिहार शक्ति के कमजोर होते ही धंगदेव ने एक स्वतंत्र राज्य की घोषणा की।
धंगदेव ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण करी थी। अगर आपसे क्वेश्चन आए निम्न में से किस शासक ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण करी थी, तो दोस्तों उसका आंसर क्या होगा? धंगदेव। महाराजाधिराज की ये उपाधि धारण करते हैं। उन्होंने शुरू में कलिंजर को अपनी राजधानी बनाया, फिर राजधानी कलिंजर को खजुराहो में परिवर्तित कर दिया था। किसने कर दिया था? धंगदेव ने। और इन्होंने क्या किया था? राजाधिराज की उपाधि धारण करी थी। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की। तो अगला प्रश्न है, आल्हा और ऊदल निम्नलिखित में से किसके दरबारी थे? तो जल्दी बताइएगा इसका आंसर क्या होना चाहिए। आप लोगों के ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं, ए बी सी डी में से आपको आंसर करके बताना है कि क्या इसका आंसर होना चाहिए। Alha and Udal were the courtiers of which of the following. ठीक है, जल्दी से आंसर करके बताइए, टेन सेकेंड्स पूरे हो चुके हैं आपके। परमार्दी देव, धंगदेव, जयपाल या विद्याधर। चलिए, तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा दोस्तों परमार्दी देव। आल्हा और उदल परमार्दी देव के दरबारी थे। ठीक है, बात करेंगे चंदेल वंश के अंतिम शासक परमार्दी देव, सोलह सौ, ग्यारह सौ पैंसठ से लेके बारह सौ तीन, ठीक है, ग्यारह सौ पैंसठ से बारह सौ तीन रहे ये। ठीक है, उन्होंने दश, दशईनाथ, दशैनाधापति, ठीक है, की उपाधि धारण करी थी। दशैनाधापति मैं लिख के देता, दे देता हूं यहां पे आप लोगों को, दशैनाध आपति ये उपाधि धारण करी थी। किसने करी थी? परमार्दी देव ने दशैनाधापति की क्या करी थी? उपाधि धारण करी थी। उन्हें ग्यारह सौ बयासी में पृथ्वीराज चौहान और बारह सौ तीन में कुतुबुद्दीन ऐबक ने हराया। ये दो युद्ध हारे थे, ग्यारह सौ बयासी में पृथ्वीराज चौहान से और बारह सौ तीन में जो है ये कुतुबुद्दीन ऐबक से हार गए थे। आला और उदल परमार्दी देव के दरबारी थे। कलिंजर के युद्ध में परमार्दी देव की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, कौन से युद्ध में हुई थी? कलिंजर के युद्ध में परमार्दी देव की मृत्यु हो गई थी। बात करेंगे हमारे अगले प्रश्न की दोस्तों, तो अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान मालवा के इक्तेदार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? ठीक है, क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान मालवा के इक्तेदार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? आपके दस सेकंड शुरू हो चुके हैं। इंग्लिश में क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देता हूँ, who was appointed as Malwa's iqtadar under Alauddin Khilji's reign. ठीक है, आप लोगों के ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं, तो जल्दी जल्दी से आंसर करके बताइए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों। जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइएगा। साथ ही साथ कमेंट ये भी करिएगा कि ये टेस्ट सीरीज के क्वेश्चंस आप लोगों को कैसे लग रहे हैं, डिस्क्रिप्शन आप लोगों को कैसा लग रहा है, और वीडियो अच्छी लग रही है तो भाई लाइक कर दो, अभी कर दो, क्योंकि बाद में आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। चैनल पर नए हो तो भाई उसको सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब जब आप करोगे तो नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को आप टैप कर दीजिएगा, ताकि सारे नोटिफिकेशन जो हैं वो आप लोगों को मिलते रहें। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों से प्रश्न किया था कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान मालवा के इक्तेदार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा ऐन उल मुल्क और ऐन उल मिल्क मुल्क मिल्क को, ऐन उल मुल्क को यहाँ पर किया गया था। इसका डिस्क्रिप्शन मैं आप लोगों को दे देता हूँ, एक मिनट रुक जाइए। ऐन उल मुल्क को अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मालवा के का इक्तेदार नियुक्त किया गया। इस क्षेत्र को धार और उज्जैन प्रांत के रूप में नामित किया गया था। मालवा जो है इसको किसके नामित किया गया था? धार और उज्जैन प्रांत के रूप में नामित किया गया था इस क्षेत्र को। ठीक है, अलाउद्दीन ये मालवा के इक्तेदार किसको नियुक्त किया? ऐन उल मुल्क को इसका इक्तेदार नियुक्त किया गया था और इस प्रांत को धार और उज्जैन प्रांत के रूप में नामित किया गया था। ये जो पूरा क्षेत्र था मालवा का, इसको। अब बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, निम्न में से कौन सा सेनीय बंगश, सेनीय बंगश घराने से संबंधित है? ठीक है, ये आप लोगों को आंसर करना है। निम्न में से कौन सा सेनीय बंगश घराने से संबंधित है? Who among the following belongs to Seniya Bangash gharana. ठीक है, तो जल्दी जल्दी से आंसर कीजिए। इसका आंसर क्या होना चाहिए? ट्वेंटी सेकेंड्स हैं आप लोगों के पास। देखते हैं कितने लोग सही इस प्रश्न का आंसर लगाते हैं। ऑप्शन हैं उस्ताद जाकिर हुसैन, उस्ताद आमिर खान, उस्ताद अजमल, अ, अमजद अली खान, उस्ताद शाकिर अली खान। तो जल्दी से आंसर लगाते जाइए दोस्तों, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस डाले हुए हैं टेस्ट सीरीज के अंदर। जल्दी जल्दी से आंसर लगाते जाइए। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो उस्ताद अमजद अली खान होगा। ठीक है, क्या होगा? उस्ताद अमजद अली खान होगा। उस्ताद अमजद अली खान का जन्म 9 अक्टूबर 1945 को ग्वालियर में हुआ। ठीक है, नाइन्थ ऑफ अक्टूबर 1945। ठीक है, कब हुआ? 9 अक्टूबर 1945 में। कहाँ पर हुआ? ग्वालियर में होता है इनका जन्म। ठीक है, वे ग्वालियर में संगीत के सेनीय बंगश घराने की छठी पीढ़ी के हैं। सेनीय बंगश घराना आप समझ गए होंगे, छठी पीढ़ी इतना सारा नहीं आता है, फिर भी मैंने डिटेल आप लोगों को बता दी है कि छठी पीढ़ी के थे। उनके पिता उस्ताद हाफिज़ अली खान ग्वालियर दरबार में एक प्रसिद्ध संगीतकार थे। अगर इन बात आ जाए प्रसिद्ध संगीतकार तो हाफिज़ अली खान थे। इनके जो पिताजी थे उनका नाम था हाफिज़ अली खान और वो ग्वालियर दरबार में एक प्रसिद्ध संगीतकार थे। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, एक मिनट रुक जाइए। हम्म, इकतीस, इकतीस के बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं बत्तीसवें प्रश्न पे हमारे। ये रहा हमारा बत्तीसवां प्रश्न। तो बत्तीसवां प्रश्न इस प्रकार है कि कथक में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो ये आप लोगों को आंसर करना है, कथक में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो आप लोगों के सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं मैंने, इन ऑप्शंस को आप लोगों को मार्क करना है कौन सा इसमें सही होना चाहिए ऑप्शंस। तो जल्दी जल्दी से आंसर करके बताइए, ट्वेंटी सेकेंड्स हैं आप लोगों के पास। और प्लीज़ जिसने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जो नए हैं चैनल पर, सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों। और Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। क्यों बोल रहा हूँ ऐसा? इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश और हिंदी मीडियम की जो यूनिट वन का टेस्ट है और एफ एल टी हमारी जो टेस्ट सीरीज़ चल रही है सुदर्शन सीरीज़, ये फ्री में मैंने हमारे Telegram ग्रुप में डाली हुई है, ठीक है। तो वहाँ से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए, इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा पुरु दधीच, ठीक है। पुरु दधीच जो है इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है। पुरु दधीच कथक में दुनिया के पहले डॉक्टरेट हैं, ठीक है। इनका जन्म 1935 में कहाँ पर हुआ? 1935 में इनका जन्म हुआ, कहाँ पर? इंदौर में, ठीक है। इंदौर में इनका जन्म होता है 1935 में। उन्होंने 2020 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। ये क्वेश्चन आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्वेश्चन मैंने क्यों डाला हुआ है, क्योंकि भैया 2020 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, ठीक है। कब किया गया है? 2020 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। आप लोगों को मालूम है कि एक साल डेढ़ साल पुराने करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। उन्होंने नटवारी कथक नृत्य अकादमी, ठीक है, एक नृत्य, एक कथक नृत्य अकादमी है, कौन सी है? नटवारी, नटवारी कथक नृत्य अकेडमी। ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि स्थापना करी, कहाँ पर करी, ये स्थापना भी इंदौर में हुई, ठीक है। तो आप लोगों को अगर क्वेश्चन आ जाए कि नटवारी कथक अकेडमी कहाँ पर है, तो वो कहाँ है? इंदौर में। और इसके संस्थापक कौन थे? संस्थापक थे पुरु दधीच, और इनको 2020 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन एक और फैक्ट्स देखिए आप, कितने सारे फैक्ट्स आपके यहाँ पर क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए जिसने अभी तक सीरीज़ ज्वाइन नहीं करी है उन सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि सीरीज़ को ज्वाइन कर लो। देखिए ढाई सौ रुपये कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, उस ढाई सौ रुपये के बदले आप लोगों को पाँच हज़ार क्वेश्चन मिल रहे हैं। दूसरा, मैंने जो ग्रुप आप लोगों को जिस ग्रुप से पीडीएफ निकाली है ना, वहाँ पर नोट्स भी हैं और पुरानी टेस्ट सीरीज़ भी डली हुई हैं, और वहाँ पर नोट्स, वहाँ उस ग्रुप में आप डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। देखिए पढ़ने के लिए नोट्स और सारी सुविधाएं तो आपको मिल जाएंगी, बट एक प्रॉपर मेंटर जब तक आपके पास नहीं होता है ना, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। अब अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में ऐन उल मुल्क को मालवा के बाद कहाँ का प्रशासक नियुक्त किया गया था? ठीक है, मालवा का तो मैंने बता दिया आप लोगों को, लेकिन मालवा के बाद कहाँ का प्रशासक उसको नियुक्त किया गया, ये आप लोगों के सामने क्वेश्चंस हैं, सॉरी आंसर्स हैं, तो जल्दी जल्दी आंसर करके बताइए। ट्वेंटी सेकंड्स आप लोगों को मिलेंगे एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के लिए, तो जल्दी स्टार्ट आप लोगों का टाइम हो चुका है, पाँच सेकंड हो चुके हैं, तो जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। और सभी से रिक्वेस्ट है भाई कि अपना जो स्कोर बनेगा उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, जरूर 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 करना भाई। गारंटी मेरी है, सारे टेस्ट आप लोगों को, हर टेस्ट के ट्वेंटी क्वेश्चंस यहाँ पर आप लोगों को मिलेंगे। चलो, तो अगर मैं बात करूं इस क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चंस के आंसर्स आप लोगों ने, मतलब ऑप्शंस आप लोगों ने देख ही लिए होंगे। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ना दोस्तों, वो होगा अवध। गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में ऐन उल मुल्क को मालवा के बाद अवध का जो है उसको प्रशासक नियुक्त किया जाता है, ठीक है। अब थोड़ी सी डिटेलिंग अगर देख ले, सुल्तान गयासुद्दीन के शासनकाल में ऐन उल मुल्क को मालवा में उसी पद पर रखा गया था। बाद में ऐन उल मुल्क को मालवा से अवध प्रांत में स्थानांतरित कर दिया गया और कुतलाग खान, कुतलग खान, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। और कुतलग खान को देवगिरी के साथ साथ मालवा की कमान दे दी गई थी। तो अगर आप लोगों को क्वेश्चन आता है, मैंने ध्यान रखिएगा इसलिए बोला था क्योंकि आपको मालूम है कि भाई आइनुल मुल्क जो था इसको मालवा का जो है वो बनाया गया था। अब इसके बाद किसको बनाया गया, तो ठीक है कुतलाग खान जो था उसको देवगिरी के साथ साथ मालवा की कमान दे दी गई थी। इनके बाद कौन बने थे? कुतलाग खान, ठीक है, कुतलाग खान इसके बाद बने थे। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है क्योंकि दोनों ही किससे रिलेटेड है, मालवा रीजन से रिलेटेड है। आपको ऑप्शंस में कुतलाग खान भी आ सकता है, आपको आयनुल मुल्क भी आ सकता है, तो दोनों में से आपको आंसर लगाना रहेगा। इसलिए मैंने आपको कहा कि इनको भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बात करेंगे हमारे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने है, इल्तुतमिश के मालवा आक्रमण के समय मालवा का शासक कौन था? ये देखिए क्वेश्चन, इल्तुतमिश के मालवा आक्रमण के समय मालवा का शासक कौन था? अब आप लोगों के सामने ये आंसर्स दिए हुए हैं, ट्वेंटी सेकेंड्स हैं आपके पास, जल्दी से आंसर करके बताइए क्या आंसर होना चाहिए। भुज नहीं है और ये, इसको क्लियर, इसको आप लोग सही कर लीजिए, भोज है ये, ठीक है, भोज कर लीजिएगा, भुज नहीं है। भोज द्वितीय, देवपाल परमार, वीर सिंह प्रथम या थंगदेव। अंतिम पांच सेकंड शेष हैं आप लोगों के पास। और इस प्रश्न का दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो होगा देवपाल परमार, ठीक है। अब अगर हम बात करें इस प्रश्न के डिस्क्रिप्शन की, तो सन 1234 में इल्तुतमिश ने अपने मालवा अभियान के दौरान भेलसा पर आक्रमण किया और उसे तहस नहस कर दिया था। कब किया था? 1234 में। याद करने में दिक्कत भी नहीं होगी क्योंकि वन टू थ्री फोर है यहाँ पर इल्तुतमिश ने, ठीक है। सन 1234 में इल्तुतमिश ने मालवा अभियान के दौरान भेलसा पर आक्रमण किया। भेलसा क्या हो गया? विदिशा पर आक्रमण किया और उसे तहस नहस कर दिया था। भेलसा पर कब्जा करने के बाद वह उज्जैन की ओर चला गया और इस समय मालवा में देवपाल परमार, कौन का राज चल रहा था? देवपाल परमार शासक कर, शासन वहां पर कर रहे थे, ठीक है दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन अब आप लोगों के समक्ष आ चुका है, थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। आप लोगों का क्वेश्चन है कि तबक ए नासिरी, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, तबक ए नासिरी के लेखक कौन थे? ठीक है, तबक ए नासिरी के लेखक कौन थे ये आप लोगों को बताना है। ऐनुल मुल्क, मिनहाज उस सिराज, इब्न बतूता, नसीर उद जहां। अब आप लोगों को आंसर करके बताना है। तो आप लोगों के ट्वेंटी सेकेंड स्टार्ट हो चुके हैं, जल्दी जल्दी से आंसर करके मुझे बताइए कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होना चाहिए। और इसको थोड़ा आप इसको क्लियर कर लीजिए, मैं आप लोगों को बता देता हूँ।
तब कत, तबकत है ये, ठीक है, तबकत नासिरी, ठीक है। तो चलिए आप लोगों का समय समाप्त हो चुका है। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा मिनाज, ओके हाँ, मिनाज उस सिराज, ठीक है। तो तबकत ए नासिरी के लेखक मिनाज उस सिराज हैं और ये लिखते हैं कि इल्तुतमिश ने विक्रमादित्य की मूर्ति और महाकाल के शिवलिंग को दिल्ली में लूटा था, ठीक है। मिनाज उस सिराज ने तबकत ए नासिरी में लिखा हुआ है न, तबकत ए नासिरी जो ग्रंथ है, मतलब ये जो बुक है, इसमें ये डिटेलिंग दी गई है कि इल्तुतमिश ने विक्रमादित्य की मूर्ति और महाकाल के शिवलिंग को दिल्ली में लूटा था, जिसकी पुष्टि बाद में फरिश्ता ने अपनी पुस्तक में की थी, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष है दोस्तों। क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है, ठीक है। मेघदूत, मंदाक्रांता, ऋतुसंहार या रघुवंशम। तो जल्दी से बताइए, ट्वेंटी सेकेंड्स हैं आप लोगों के पास, जल्दी जल्दी बताइए। अंतिम पांच सेकंड दोस्तों, जल्दी जल्दी आंसर लगाइए, क्या होना चाहिए। आई थिंक सभी ने हंड्रेड परसेंट इसका आंसर दिया होगा। आंसर है मंदाक्रांता। अब मंदाक्रांता एक्चुअल में है क्या? मंदाक्रांता शास्त्रीय संस्कृत कविता में आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला छंद का नाम है, ठीक है। मंदाक्रांता है क्या? मंदाक्रांता है छंद जिसको शास्त्रीय संगीत में इस्तेमाल किया जाता है। मैं फिर से बता देता हूँ, मंदाक्रांता शास्त्रीय संगीत, सॉरी, मंदाक्रांता शासकीय संस्कृत कविता में आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला छंद का नाम है। संस्कृत में नाम का अर्थ है धीमा कदम। मंदाक्रांता का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? धीमा कदम या धीरे धीरे आगे बढ़ना, ठीक है। कहा जाता है कि इसका आविष्कार भारत के सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास, ठीक है, प्रसिद्ध कवि कालिदास, इसका ये क्योंकि रचना नहीं है, ठीक है, इसीलिए प्रसिद्ध कवि कालिदास ने किया था। कब किया था? पांचवी शताब्दी में, जिन्होंने अपनी प्रसिद्ध कविता मेघदूत में इसका इस्तेमाल किया। मंदाक्रांता जो छंद है इसका कालिदास जी ने जी, जी ने यूज कहाँ पर किया? मैं आप लोगों को इसको क्लियर करके बता देता हूँ। मंदाक्रांता जो छंद था, उनकी जो एक रचना थी मेघदूत, मेघदूत में इसका इस्तेमाल किया था, ठीक है। छंद उन प्रेमियों की लालसा को दर्शाता है, ये छंद, ठीक है, कौन सा? मंदाक्रांता उन प्रेमियों की लालसा को दर्शाता है जो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, जिसे संस्कृत शब्द विरह, विभाजन, विदाई में व्यक्त किया गया है, ठीक है। देखिए कितना ज़्यादा डिस्क्रिप्शन इस क्वेश्चन का आप लोगों को मैंने यहाँ पर दिया है। चलो बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन आ गया भाई आप लोगों का कि बलबन ने किसके नेतृत्व में कलिंजर पर आक्रमण किया था? क्वेश्चन है Balban invaded Kalinjar under whose leadership, English में ये क्वेश्चन है। तो जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होना चाहिए। मोहम्मद तुगलक, मेदिनी राय, उलुगू खान या बिजली खान। तो जल्दी से बताइए, सॉरी सरहद खान। तो जल्दी से बताइए इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी जल्दी से, पाँच सेकंड पूरे हो चुके हैं आप लोगों के। और अभी तक लाइक नहीं किया है भाई, चेक कर लो एक बार वीडियो, लाइक नहीं किया है तो फटाक से लाइक कर दो। इस बार बीस लाइक पूरे होने चाहिए जल्दी से। और समय समाप्त हो चुका है आप लोगों का। तो इस प्रश्न का दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो होगा उलु, उलुग खान या उलुगू खान भी उसको बोलते हैं। उलुग खान या उलगू खान एक ही बात है। तो बारह सौ इक्यावन में बलबन ने उलगू खान के नेतृत्व में कलिंजर पर आक्रमण किया, ठीक है। नवंबर बारह सौ इक्यावन, बारह सौ इक्यावन याद रखिए आप, नवंबर अगर याद रह पाए तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। नवंबर बारह सौ इक्यावन में ही बलबन ने चंदेरी के राजा चहरदेव या जहरदेव को, जहरदेव और मालवा के एक शक्तिशाली शासक नरवर पर हमला किया था, ठीक है। बारह सौ पच्चीस में ही किया था ये भी, ये हमला भी। तो इसका मतलब क्या है कि बारह सौ पच्चीस में ही उलगू खान के नेतृत्व में बलबन ने कलिंजर पर आक्रमण किया था, ठीक है दोस्तों। चलो बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है श्रृंगार शतक, नीति शतक और वैराग्य शतक किसकी रचनाएं हैं? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। भर्तृहरि, भवभूति, बाणभट्ट, आचार्य केशवदास। तो जल्दी से बताइए इस प्रश्न का सही आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी जल्दी बताते जाइए भाई, क्या आंसर होना चाहिए इसका। पाँच सेकंड हो चुके हैं पूरे आप लोगों के। श्रृंगार शतक, नीति शतक एंड वैराग्य शतक are the compositions of. तो समय समाप्त हो चुका है आप लोगों का। दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा भर्तृहरि, ठीक है। थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देता हूँ। भर्तृहरि जो है वो एक महान संस्कृत कवि थे, ठीक है। संस्कृत साहित्य के इतिहास में भर्तृहरि का एक नीतिकार के रूप में, एक नीतिकार के रूप में ये प्रसिद्ध हैं। इनके शतक कृत्य कौन कौन से, ये जो कृत्य, ये जो ये पूरी आप लोगों को दिख रही है ना, श्रृंगार शतक, नीति शतक, वैराग्य शतक, ये शतक कृत्य के अंदर इनके आते हैं। अब शतक कृत्य की बात करें तो नीति शतक, श्रृंगार शतक और वैराग्य शतक की उपदेशात्मक कहानियां भारतीय जनमानस को विशेष रूप से प्रभावित करती हैं। प्रत्येक शतक में सौ सौ श्लोक हैं। बाद में उन्होंने, बाद में इन्होंने गुरु गोरखनाथ के शिष्य बनकर वैराग्य, वैराग्य धारण कर लिया था, इसलिए इनको एक लोक, लोक प्रचलित नाम बाबा भरथरी भी है। इनका एक लोक चित्र, लोक जो है, इनका एक लोक प्रचलित नाम है बाबा भरथरी भी आप इनको बोल सकते हैं। अगर बाबा भरथरी करके आ जाए तो आप लोग घबराइएगा नहीं, क्योंकि इन्होंने गुरु गोरखनाथ के गोरखनाथ के शिष्य बन के वैराग्य धारण कर लिया था। उसके बाद इन्हें बाबा भरथरी भी बोलना शुरू कर दिया गया था, ठीक है। अंतिम क्वेश्चन, क्योंकि मैंने आप लोगों से कहा था कि ट्वेंटी क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो ये लास्ट क्वेश्चन आप लोगों का है, ठीक है।
अभी जाइएगा नहीं क्योंकि और भी चीज़ें आप लोगों के सामने मैं रखने वाला हूँ। चलो तो बात करेंगे भाई, निम्नलिखित में से कौन सा भवभूति द्वारा रचित नाटक नहीं है? ठीक है, जल्दी ये बताइए कि आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से कौन सा भवभूति द्वारा रचित नाटक नहीं है? महावीर चरित्र, मालती माधव, उत्तर रामचरित्र या भरत चरित्र? तो जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा भैया, ऐसे क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, ठीक है, इसलिए आप लोग ये मत सोचिएगा कि ये क्या क्वेश्चंस करा रहे हैं। इसमें आप लोगों को एक्चुअल में क्या है कि आप लोगों ने ना इतिहास मतलब उसमें राजवंशी राजवंश ऐसे पढ़ रखे हैं, मतलब ऐसे उसको कर दिया है भाई। यूनिट वन एक बार पूरी देखना कि यूनिट वन का पूरा सिलेबस कंप्लीट करो, आपको समझ में आएगा कि ऐसे क्वेश्चंस भी क्यों डाले हुए हैं। चलिए, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा दो-, दोस्तों वो होगा भरत चरित्र, ठीक है। ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था। भवभूति की रचनाएं कौन-कौन सी? तीन प्रसिद्ध नाटक हैं, महावीर चरित्र, मालती माधव और उत्तर रामचरित्र मानस जो हैं ये इनके प्रसिद्ध नाटक हैं, ठीक है। चलो, तो इसी के साथ हमारे 20 क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों कंप्लीट। तो जिसको भी सुदर्शन सीरीज ज्वाइन करनी है तो उसको करना सिर्फ इतना है, ये देखिए यहाँ पर उनको करना क्या है। चलो यहाँ पर तो मैंने अपना नंबर मेंशन नहीं किया है, बट मैं आप लोगों को एक नंबर दे देता हूँ, ठीक है। एक मिनट रुक जाइएगा बस, हाँ यहाँ से नंबर दे देता हूँ। ये मेरा नंबर है eight double seven zero five zero seven eight three four, ठीक है। इस नंबर पे आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ ज्वाइन लिख के आपको व्हाट्सएप करना है, या तो आप मुझे Telegram पर भी मैसेज कर सकते हैं। ज्वाइन लिख के, ज्वाइन सुदर्शन सीरीज़ लिख के आपको मैसेज करना है, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ जो है इसका कॉस्ट जो है, ठीक है, इसका कॉस्ट मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ कि पाँच सौ रुपये है, लेकिन अभी इस पर हमारा 50% डिस्काउंट चल रहा है। 50% डिस्काउंट के बाद ही आप लोगों को 250 रुपीज़ में ये टेस्ट सीरीज़ आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। पूरा टेस्ट का स्केड्यूल बना हुआ है, किस दिन कौन सा टेस्ट होना है, आप लोगों को स्केड्यूल जो है वो Telegram के ग्रुप में मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज़ के साथ साथ वहाँ पर और भी टेस्ट सीरीज़ पहले से डली हुई हैं जिनकी संख्या साढ़े तीन सौ से चार सौ है, तो वो भी आप लोगों को उसका भी लाभ मिल जाएगा। प्लस वहाँ पर नोट्स भी हैं, साथ ही साथ हम वहाँ पर डेली बेसिस पे क्विज़ भी कराते हैं, तो उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दी रखी है। हमारा जो फ्री वाला ग्रुप है जहाँ पर डेली बेसिस में क्विज़ होते हैं, ठीक है दोस्तों। इंस्टाग्राम के चैनल को हमारा फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा आप लोग, क्योंकि छोटी-छोटी जो डिटेलिंग्स होती हैं पढ़ाई से रिलेटेड वो सारी डिटेलिंग्स मैं इंस्टाग्राम के चैनल पे देता हूँ। मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है सिविल बीस्ट, जहाँ पर मैं डेली बेसिस पे मैं अपनी रणनीति कैसे बना रहा हूँ और किस हिसाब से मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, उसमें कौन-कौन से सोर्सेज मैं यूज़ करता हूँ, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो प्लीज़ उसको भी आप लोग सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आज के जो वीडियो है इसका टारगेट का जो लाइक है उसको ध्यान में रखिएगा, 20 लाइक्स आप लोगों को एनी how करने हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों। नए हैं चैनल पे तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी है, डिस्क्रिप्शन अच्छा लगा है तो इसको शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसी के साथ दोस्तों मैं राहुल शर्मा आप लोगों से विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।